नमस्का सुमनागरा स्टाइल में आप सभी का स्वागत है और आज मैंने ये फर्स्ट क्राइब से कुछ कपड़े मंगाए हैं दीपावली की शॉपिंग की है बच्चों के लिए तो आईए इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं आप हमारे साथ बने रहे हैं और आप लोगों ने हमारे चनल सुस्काइब नहीं है याद प्रीस सुस्काइब कर लिए ये बैल आइकन को प्रेस कीजिए विल्कुल फ्री है और ये इसी तरह से मैं आप लोगों से अपनी सारी बाते शेयर करती रहती हूं और अभी ये बेवी निकाव और अनक के कपड़े मैंने मंगवाए थे तो मैंने चलो आपको भी दिखाते हैं और आप बताईए कैसे लगते हैं कपड़े तो मैं इसको देखिए खोल रही हूं इतनी अच्छे से पैकिंग होती है कि थोड़ा एकदम से खुलता भी नहीं है सब तरफ से और और अभी सेल चल नहीं है थोड़ी फैस्ट क्राइप है तो हर फर्स्ट विल पर हर ऑनलाइन शॉपिंग सब पर सेल चलती है तो इस टाइम कुछ भी लेना बहुत अच्छा होता है तो मैंने भी यह लिया है यह देखिए अब मैं दिखाती हूं आपको निकाल निकाल कर यह हमारे अनक का है जैकेट क्योंकि सर्दी आने वाली है तो इसलिए सर्दी का ही मंगवा लिया है और इसे दीपावली की हो जाएगी और सर्दियों में भी काम आने वाला है और आप लोगों नेर्दी फर्स्ट क्राई से कभी सॉपिंग नहीं किया तो बच्चों के लिए बहुत अच्छे कपड़े मिलते हैं यह देखिए और हर कोई ले सकता है इस तरह से रेट वाइज भी बहुत सही होते हैं पैकिंग भी देखिए बहुत अच्छी होती है यह दिखिए यह भी स्वेटर है सर्दियों का यह भी अनक का है एक एक करके मैं सारे दिखाती हूँ यह है हमारी यहनक की एक छोटी बेबी है सिस्टर उसके लिए है हर पैकिंग बहुत अच्छे से है आप अगर चाहे ना अलमीरा में भी तो इसकी तरह से एक एक अच्छे से पैक करके रख सकते हैं सतहे भी नहीं बिगड़ी और तुरन ठूने भी मिल जाते हैं कपड़े यह देखिए पजामी है यह पजामी भी हमारे अनक की है और यह क्या निकल ला है अभी दिखाती हूं और बाल मेरे बहुत ज़्यादा साइनिंग मार रहा है क्योंकि आज मैंने बहुत हैवी ओइलिंग की है वालो में यह है छोटे बेवी के लिए बहुत खुब्सूरत लग रहा है और कपड़े है ना कपड़ों से तो कभी मन नहीं बरता है अलमारी भरी पड़ी है पर जब भी देखो एक मगाने को हो तो चार पसंद आ जाते हैं यह देखिए भी अनक के लिए है यह भी अनक की ड्रेस है क्योंकि सर्दिया आ रही तो बच्चों के इस टाइप की कपड़े सर्दियों में अच्छे लगते हैं छोटे बच्चे थोड़े जल्दी बढ़ जाते हैं तो हर समय हर 6 माईने बाद उनको न्यू कपड़े चाहिए होते है थोड़े साइज में यह पैजामी है अनक की और अभी तक इससे मैं काफी समय स्वापिंग कर रही हूं कभी भी कोई शिकायद का मुकार नहीं मिला इसलिए मैं आप से आप लोग भी चाहें तो कर सकते हैं यह देखिए यह दीपा वाली की स्वापिंग हो गई है अभी से यह है अनिका की पैजामी काली ज्रेस के साथ और लास्ट यह है बिलिस का और पस कैसी लगे आपको कपड़ेत कमेंट बाक्स में जरूर बताई और आप भी फर्स्ट क्राई से ट्राई जरूर करें धन्यवाद